जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DK News. आज बात करते हैं केंद्र सरकार की 100 लाख करोड़ रुपए की गति शक्ति योजना की। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने बुधवार को आर्थिक क्षेत्रों से बहुस्तरीय संपर्क के लिए प्रधानमंत्री गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान को लॉन्च किया है। यह सड़क और रेल सहित 16 मंत्रालयों को जोड़ने वाला एक डिजिटल मंच है। वाणिज्य मंत्री Piyush Goyal ने बताया कि इस योजना का मकसद बुनियादी ढांचा संपर्क परियोजना की संगठित योजना बनाना और उसको अमल में लाना है। गोयल ने कहा कि 16 मंत्रालयों और विभागों ने उन सभी परियोजनाओं को जीआईएस मोड में डाल दिया है जिन्हें 2024-25 तक पूरा किया जाना है। गोयल ने बताया कि गति शक्ति हमारे देश के लिए एक राष्ट्रीय अवसंरचना मास्टर प्लान होगा जो समस्त बुनियादी ढांचे की नींव रखेगा। अभी हमारे परिवहन के साधनों के बीच कोई तालमेल नहीं है। गति इन सभी बाधाओं को दूर करेगी। यह मंच उद्योगों की कार्य क्षमता बढ़ाने में मदद करेगा, स्थानीय निर्माणकर्ता को बढ़ावा मिलेगा, उद्योग की प्रतिस्पर्धा को बढ़ाएगा और भविष्य के आर्थिक क्षेत्रों के निर्माण के लिए नई संभावनाओं को विकसित करने में भी मदद करेगा। पीएम गति शक्ति राष्ट्रीय प्लान योजना लगभग 100 लाख करोड़ रुपये से अधिक की योजना है और इसके परिणाम स्वरूप देश में ही लाखों युवाओं के लिए नए रोजगार के अवसर मिलेगा। गोयल ने कहा कि ये असंबद्ध योजनाओं की समस्या को दूर करेगा, मानकीकरण की कमी, मंजूरी के मुद्दों और समय पर निर्माण और क्षमताओं का अधिकतम उपयोग जैसे मुद्दों को हल करेगा। उन्होंने बताया कि उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डीपीआईआईटी सभी परियोजनाओं की निगरानी और अमल में लाने के नोडल मंत्रालय होगा। परियोजनाओं का जायजा लेने के लिए एक राष्ट्रीय योजना समूह नियमित रूप से बैठक करेगा। किसी भी नई जरूरत को पूरा करने के लिए मास्टर प्लान में किसी बदलाव को मंजूरी देने को लेकर कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में सचिवों का एक अधिकार प्राप्त समूह गठित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस योजना में सभी राज्यों से शामिल होने का आग्रह किया गया है क्योंकि इससे देश भर में बुनियादी ढांचा परियोजना के उचित परिपालन में मदद मिलेगी और आगे चलकर मंच का आंकड़ा निजी क्षेत्र को भी दिया जा सकता है। गोयल ने कहा कि रेलवे, सड़क, दूरसंचार, तेल और गैस जैसे मंत्रालयों की परियोजना इस मंच पर है और इससे कपड़ा तथा खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालयों को भी अपने पार्कों की योजना बनाने में मदद मिलेगी। तो दोस्तों, देश दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहिए DK News. धन्यवाद।